अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम Readers Theatre में Early Childhood Setting में जो चीज़ देखने जा रहे हैं वो ये देखने जा रहे हैं कि बच्चों के लिए जो आप कहानी या नज़म या लेटर जो कुछ भी चूज़ करेंगे, जिसको हम आम ज़बान में टेक्स्ट कहते हैं, वो कैसे चूज़ करना चाहिए जिसके थ्रू बच्चे प्रॉपरली ना सिर्फ Readers Theatre में बेहतरीन परफॉर्म करें बल्कि इंजॉय करें और सीखें भी। तो हम इसको ये देखते हैं कि Developmentally Appropriate Text की सिलेक्शन कैसे की जाए। Developmentally Appropriate मटीरियल जो है वो सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है बच्चों के अंदर किसी भी ज़बान की फ्लुएंसी को डेवलप करने के लिए। अब Developmentally Appropriate Text है क्या, ये हम पिछले यूनिट्स में पढ़ चुके हैं और इसका की मकसद ये होता है कि वो टेक्स्ट लिया जाए जो बच्चों की उम्र के मुताबिक हो, आ, ऐसा टेक्स्ट हो जिसको बच्चे जो हैं आ, वो पढ़ सकें, वो सेंटेंसेस समझ सकें और उनको एक्सप्रेस कर सकें। और दूसरा ये कि वो कितने बड़े जुमले होने चाहिए, कितने छोटे जुमले होने चाहिए, एक जुमले में कितने वर्ड्स होने चाहिए, या आपके सेंटेंस की जो कंस्ट्रक्शन है वो कितनी सिंपल या कॉम्प्लेक्स होनी चाहिए, डिपेंड अपॉन के बच्चे की उम्र क्या है। सो Developmentally Appropriate मटीरियल का मतलब ये है कि वो बच्चे की डेवलपमेंट के मुताबिक मुनासिब हो, जिसे बच्चा प्रॉपरली कॉम्प्रिहेंड करे, इंजॉय करे, समझे और उसे परफॉर्म कर ले। जब हम बच्चों के लिए रीडिंग मटेरियल चूज़ कर रहे होते हैं तो ना सिर्फ हमें ये चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि वो रीडिंग मटेरियल जो कि वो Readers Theatre में परफॉर्म करेंगे वो बेहतरीन क्वालिटी का हो, कोई ऐसी कहानी ना हो जो कहानी बच्चों को सुनानी ही नहीं चाहिए या वो कहानी बहुत ही लो क्वालिटी की ना हो। Literature should be taken from high quality authors और एक अच्छे जो रिस्पॉन्सिव आपके प्रिंट प्रिंटिंग करने वाले हैं, बुक्स लिखने वाले हैं, वहाँ से हमें लिटरेचर को हर हाल में पिकअप करना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो एक बेहतरीन मैसेज देते हैं और बेहतरीन ज़बान इस्तेमाल कर रहे होते हैं। बल्कि आपको ये भी देखना चाहिए कि वो जो बच्चों की उम्र है, क्या उसके अंदर जो टेक्स्ट लिखा हुआ है वो उसके मुताबिक है, और वो ना इतना मुश्किल होना चाहिए ना इतना आसान होना चाहिए कि बच्चों को मज़ा ना आए। थोड़ा बहुत मुश्किल टेक्स्ट डेफिनेटली बच्चों को चैलेंज करता है और बच्चों की क्यूरोसिटी और इंटरेस्ट को अरोज़ करता है। तो जब भी आप कोई कहानी बच्चों के लिए चूज़ करें तो ये देखें उसका ऑथर कौन है, उसका पब्लिशर कौन है, वो हाई क्वालिटी कहानी हो, बच्चों के एज के मुताबिक हो और कुछ ना कुछ उनकी लिटरेसी स्किल्स को चैलेंज करे, वो बहुत सिंपल और बहुत ही अवेक सी कहानी ना हो। अब हमें Developmentally Appropriate Text क्यों इस्तेमाल करना चाहिए? सबसे पहले जब ऐसी कोई कहानी आती है जो बच्चों की एज के मुताबिक होती है, उनके इंटरेस्ट के मुताबिक होती है, तो उसमें बच्चों का इंटरेस्ट मेंटेन रहता है और बच्चे उस कहानी को बेहतरीन तरीके से ना सिर्फ पढ़ सकते हैं बल्कि उसके ऊपर परफॉर्म भी कर सकते हैं।
आप अनइंटरेस्टिंग और ऐसी कोई कहानी लें जिसके अंदर कोई ज़िंदगी ना हो, कोई सांस ना हो, और ऐसी कहानी हो जिसको बच्चे बिल्कुल भी सुनना ना चाहें या बोर हो जाएं सुनते हुए और उनको मज़ा ना आए और वो उनकी लाइफ से रिलेटेड ना हो, उनके इंटरेस्ट से रिलेटेड ना हो, उनकी इमेजिनेशन से रिलेटेड ना हो, डेफिनेटली वो एक लाइफलेस कहानी है और बच्चे उसमें इंटरेस्ट नहीं लेंगे और उनकी क्यूरोसिटी उसके अंदर डेवलप नहीं होगी और डेफिनेटली परफॉर्मेंस भी डल और बोरिंग ही होगी। सो रिक्वायरमेंट है जब आप Reader Theatre के लिए कोई कहानी चूज़ कर रहे हैं, कोई नज़म चूज़ कर रहे हैं और बच्चे उसके अंदर जब परफॉर्म कर रहे हैं तो डेफिनेटली वो अपनी एनर्जी लगा रहे हैं। अब चाहे वो ड्रामा कर रहे हैं या थिएटर कर रहे हैं, काम तो वो कर रहे हैं ना, तो काम वो होना चाहिए जिसके अंदर वो अपनी जो फुल एनर्जी है उसके साथ परफॉर्म कर सकें। वो तभी आएगी जब वो कहानी उनकी फेवरेट स्टोरी होगी, करेक्टर उनके फेवरेट करेक्टर होंगे जिसमें उनकी क्यूरोसिटी जो है अरोज़ होगी। Reader Theatre के अंदर हमारे पास वैरायटी ऑफ टेक्स्ट जो है मौजूद होता है जिसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। आ, उसकी डिफ़िकल्टी लेवल डिफरेंट हो सकता है जो आपके पास टेक्स्ट है। आ, कई टेक्स्ट बिल्कुल आ, आसान लेवल के होते हैं, कई टेक्स्ट में चैलेंजिंग वर्ड्स होते हैं, कई टेक्स्ट ऐसे होते हैं जिसके अंदर इंटरेस्टिंग आपके पास सेंटेंसेस बने होते हैं जिसमें सिंटेक्स को बहुत ही डिफरेंट तरीके से इस्तेमाल किया गया होता है। सो, आप डिफरेंट टाइप का ना सिर्फ टेक्स्ट ले सकते हैं बल्कि डिफरेंट सब्जेक्ट से आप डिफरेंट टेक्स्ट उठा सकते हैं। तो सिर्फ लिटरेचर उर्दू या अंग्रेज़ी या पंजाबी या अरबी से उठाने के अलावा हम साइंस का भी टेक्स्ट ले सकते हैं, हम मैथ का भी टेक्स्ट ले सकते हैं, हम हिस्ट्री या जियोग्राफी की क्लास में से या उसकी भी सब्जेक्ट के अंदर से कोई इंटरेस्टिंग टेक्स्ट उठा सकते हैं। इसका फ़ायदा क्या होता है जब हमारे पास वैरायटी ऑफ कंटेंट होती है, पहली चीज़ ये कि वो एंटरटेनिंग होती है, वो एक्साइटिंग होती है। और जब बच्चे कोई नई कहानी सुनते हैं, कोई नया सिनेरियो उनके सामने आता है, डेफिनेटली वो एक्साइट भी होते हैं और एंटरटेन भी होते हैं और वो बेहतर परफॉर्म करते हैं। और इस किस्म के टेक्स्ट के अंदर बच्चों की सक्सेसफुली परफॉर्म करने का चांस बढ़ता चला जाता है। आपने जितने बच्चे स्टेज पे खड़े किए हैं वो सारे बच्चे प्रॉबेबली हाई परफॉर्मेंस देंगे, बेहतरीन तरीके से परफॉर्म करेंगे और ज़बरदस्त किस्म का आपका Reader Theatre होगा।